कि गाय खुद पालो एक गाय दो गाय घर में रखो और आप स्वयम घर में गाय का दूद बच्चों को शुद्ध दूद पिलाओ शुद्ध थोड़ा सा जमाओ दही बनाओ थोड़ा सा घी बनाओ और खुद घर में घी और दूद की नदी आपके घर में बहनी चाहिए कुत्ता पाल सकते हो पचास-पचास हजार के तो गईया नहीं पाल सकते गाय की सेवा करोगे तो आज लोग वीमार क्यों पढ़ते हैं खान-पान तुमारा विगड़ गया कुछ भी खा रहे हो शुद्धता जो भारतिय शुद्धता थी धीरे धीरे डाउन पढ़ गई इसलिए मैं आपको निवेदन ही कर रहा हूँ आप सुद्ध गाय की सेवा करोगे बहुत जरूरी आपको पता है गाय का एक तोला घी मतलब 10 ग्राम घी जलाने से लोग कहते थे न पुराने लोग अरे तुम तो हवन करके घी बरवाद कर रहे हो पागल घी हवन करके बरवाद नहीं होता गाय का शुद्ध पूछ लेना डॉक्टरों से साइन्टिस्टों से वेग्यानिकों से गाय का एक तोला घी मेंस 10 ग्राम घी जलता है तो एक टन ऑक्सीजन प्रगट होती है गाय के घी से एक टन ऑक्सीजन रिलीज होती है एक तोलागी इसलिए हमारे बड़े बड़े रिसिमुनी साधू संद सुआहा करके जो किलो दो किलो घी जलाते थे वो बेकार नहीं था वो प्रकरती के लिए सबसे बड़ा बर्दान था यदि मेरे देश का प्रत्यक व्यक्ति एक एक तोलागी रोज जलाने लग जाएगा न तो मैं विश्वास से कह सकता हूँ दुनिया जलाने लग जाए ओजोन परत का छेद महिने भर में भर जाएगा प्रदूशन समाप्त हो जाएगा घी से ऑक्सीजन जादा बनेगी कारवन डायकसाइट की मात्र प्रकृति में जादा होने से प्रदूशन है यदि ऑक्सीजन जादा मिल जाएगा तो काम बन जाएगा आज oxygen की मात्रा कम है और carbon dioxide की मात्रा carbon जादा है oxygen कम है जबकि चाहिए क्या oxygen जादा चाहिए carbon कम चाहिए पर उल्टा हो रहा आपको एक चीज और बता दूँ कि गाय oxygen लेती है और oxygen ही छोड़ती है जबकि हम oxygen लेके carbon छोड़ते हैं क्यों जी तो गाय प्रकृती के लिए बोज नहीं है गाय जहां रहती है जिसे दमा की स्वास की वीमारी है वह गाय के गर्दन पे रोज हाथ फेरे गाय की जो स्वास निकलती उसे ग्रहन करे तो वह रोग ठीक हो जाते है गाय का मूत्र लेने से हल्दी के साथ लेने से कैंसर जैसी वीमारियां ठीक हो जाती है इस धर्ती पे कैंसर का कोई इलाज नहीं है डॉक्टर थेरपी दे दे के मार और डालते है कैंसर का एक ही इलाज है हल्दी लीजी ये दो चम्मच रोज कच्ची जो दाल सबजी में डालते है चम्मच कच्ची खालो और जवरदस्त उपर से गव मूत्र पी लो बचिया का मूत्र होना चाहिए बचिया का मूत्र दस प्रकार के कपणों से दस लेयर कपणों से छान कर शुद्द करके और मूत्र पी जाओ गव मूत्र पीने से हम कैंसर को भी जीत सकते हैं और याद रखिएगा हल्दी एक चम्मच रोज लेने से कैंसर कभी नहीं होता कभी होता ही नहीं है यदि हो गया है तो दो चम्मच हल्दी लो सवेरे और साम को और दिन में चार वार गवमूत्र लीजिए हल्दी और गवमूत्र से कैंसर कंट्रोल में आएगा और धीरे धीरे ठीक हो जाएगा बहुत जल्दी 15 दिन में रेजल्ट आपको मिल जाएगा इतनी ताकत है गौमूत्र की आपको बता दें बड़े बड़े बड़ी बड़ी कंपनियां गौमूत्र पर रिसर्च कर रही हैं गौमूत्र को मार्केट में लाने की कोशिश चल रही है कि हम दवाई के तौर पर गौमूत्र को पेस करें हमारे बड़े बड़े रिसिमुनी पंचगब्य का प्रयोग करते थे जिसे चर्म रोग होता है खुजली की बीमारी होती है वह गाय के गोवर से सनान करने से चर्म रोग ठीक हो जाता है गाय तो अम्रत देने वाली है गावो विश्वश शमात रहा लेकर आज हम गाय की सेवा ना करके कुट्तों की सेवा में लगे हैं बदल गया ना देश सोच बदल गी विचार धार बदल गया इसलिए गाय की इज़द करना सीखिए गाय का आदर करना सीखिए गाय हमारी माता है वो बोल नहीं सकती पर हमारा पालन करती है जब हमारा देश आजाद हुआ था ना मेरी माँ 1947 में मैं उस समय की बात करूँ उसके पहले तो और बत्तर स्थितियां थी हमारे देश में खाने को अन नहीं था भोकमरी मच रही थी पूरे देश में हाँ या ना आप अपने बाप दादों से पूछना कि उनके पास सवेरे खालिया करते थे तो साम को खाने की रोटिया नहीं हुआ करती थी इतनी गरीबी थी बूड़ी बूड़ी माताओं को बूड़े बूड़ी लोगों को आज भी पता होगा खाने को रोटियां नहीं थी उस समय जानते हो लोग किस पर निर्भर थे जब हमारे देश में खाने को रोटियां नहीं थी तब हमारे देश के लोग किस पर निर्भर थे दूध पर जब धर्ती से अनाज नहीं निकलता था क्योंकि पानी की समस्या थी बोर बेल हुआ नहीं करती थी टेकनोलोजी थी नहीं कुए के भरोसे खेतियां हुआ करती थी किस के भरोसे कुए के भरोसे और कुए में भी पानी अब कितना निकाले आदमी बैलों से कोलू चला के पानी निकालते थी, पुरानी टेक्नोलोजी थी, क्यों जी याद है ना, ऐसे खेतों में से चाहित त्यादी होती थी, क्योंकि बोर बैल हुआ नहीं करते थे, उस जमाने में, जब हमारे देश में, सबसे ज़्यादा भूख की, तब हमारे भूजळ नई इसमें सबका पालन गाय करती थी सब काई का सब द Oui जब भोजन नहीं मिलता था पेट बर तो दूद पीड़ लेते थी यह कि दूद पीते थे दही खाते पर लसी और बड़ी अमक्षन खाते थे तो हमारे यहाँ हमारी जीवी का चलाने का साधन उस जमाने में क्या हुआ करती थी पहले हर घर में 4-4-6-6-10-10 गाय होती थी और पहले के जमाने में जिसके पाद जादा गाय होती थी वही धनवान होता था सुन कहावत सुनो दोहा सुनो मैं आपको पुराने साख्ष सबूत दे रहाऊ हूँ सुनो गौधन धन किसे का आज बोला जाए धन क्या है पैसे रुपिया को धन नहीं कहा जाता गौधन गौधन गजधन पहले गाय होती थी जो राजा महराजा उनके घर हाथी हो, जो जितना हाथी जिसके पास, वो उतना बड़ा राजा, गौधन, गजधन, बाजधन, और रतन धन खान, रतन मेंस रतन, सोन, हीरे, मोती, पुखराज, मानिक के इत्या दिया, गौधन, गजधन, बाजधन, और रतन धन खान, जब आवे, संतोस धन, सबधन, धूरी, समान, पहले का धन गौधन ही है, जिसके पास, जितनी गाय होती थी, वो तना संपन होता चाहाँ